नमस्कार दोस्तों आज गरीनर थैंजियों के टीम कुरुक्षेतर में रैड क्रोस बवन के पास पहुंची है पेडों को निचे से कच्छा करने के लिए तो आपको मैं दिखाना चाहूंगा देखे ये रोड है और इसे कितना उच्छा उठा के ये इंटरलोकिंग लगाई तो टाइले इसके बाद ये सिमेंट लगी हुई है पूरी ये सिमेंट भरी हुई है यहां तक ये सारा का सारा कहीं से भी कच्छा नहीं है तो इस तरीके से देखें ये हमारे दोस्त है एडवोकिट सुसील कुमार जी तो आज हम रैड क्रोस बावन कुर छेतर के पास से पे पेड़ों के नीचे तक देखें कैसे किस तरीके से स्टैम ये बिल्कुल कटाओ शुरू हो चुका इसमें तो ये सब पेड़ों को पक्का किया हुआ है तो गरीनर थैंजियों की टीम हर संडे सुबह आकर इस तरह से पेड़ों को कच्छा करती है ताकि पेड़ों के जड़ तो क्या होता है कि जब इस तरह से हम पक्का कर देते तो कुछ टाइम के बाद पेड़ सूख जाते हैं और जब हम बात करते पेड़ लगाने की परियावन बचाने की तो यह बड़ा इपोटेंट है कि जो लगे हुए पेड़ है इतने बड़े बड़े आप देखेंगे तो उनको पहले कच्छा किया जाए और बविश्य में कहीं पर भी इस तरह से इंटरलोकिंग टाइल्स या उ किस तरीके पूरी तरह कंकरीट यह साइड में जो कच्छा दिख रहा किया हुए है कि तो दोस्तों ये ग्रीनर तैंजियोग की टीम हर संड़े पेड़ों को निचे से कच्छा करने का काम करते हैं ताकि जो पेड़ हमारे अल्रेढ़री लगे हुए वह सरक्षित रहे शुरुक्षित रहे तो आप सभी से भी निवेदन है कि आपके अरिया में जहां कहीं पेड़ इस तरह से पक्का किया उसका कच्छा करें और इसके बारे में एंजीटी ने बिल्कुल कल यह डारेक्शन दी हुई है कि किसी भी पेड़ के तने से कम से कम एक मिटर तक कच् तो वहाँ पर अनावशक्तोर पर इस तरह इंटरलोकिंग लगाके उसको पक्का ना किया जैए अब आप देखें यह देखें पूरी तरह से रस्ताबंद है इसके उपर से कोई नहीं जाता है इस पुटपात से इसके बावज़ुदी देख कितनी दूर तक इंटरलोकिंग तो पच्छा रखें धन्यवाद